ओके फ्रेंड्स, तो ये है हमारा working model. इसके थ्रू हम लोग फिर से समझने का ट्राई करते हैं कि heart attack क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे तीन मैंने अलग-अलग ऑर्गन्स लिए हुए हैं। एक मैंने लिया हुआ है लंग्स, मतलब कि फेफड़े, तो ये बोतल को आपको फेफड़े समझना है। बीच में मैंने लिया हुआ है हार्ट, तो ये दोनों बोतल को आपको हार्ट समझना है। ये हार्ट का लेफ्ट हैंड साइड, ये हार्ट का राइट हैंड साइड। और तीसरा बोतल मैंने लिया हुआ है that is body, तो ये हमारा शरीर आपको समझना है ये बोतल को, ठीक है। कनेक्शंस भी मैंने उसी तरीके से लगाए जैसे हमने पहले डिस्कस किया, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो लेफ्ट हैंड साइड जहां पे अच्छा खून है, ऑक्सीजन वाला है, वो लेफ्ट हैंड साइड से ब्लड कहां जा रहा है देखना, ये ब्लड जा रहा है हमारे शरीर के अंदर। अब हमारा पूरा शरीर, पूरी बॉडी ऑक्सीजनेटेड ब्लड को यूज कर लेगी और क्या बना देगी, उसको गंदा खून बना देगी। अब यहां से गंदा खून देखना कहां पे जा रहा है, ये गंदा खून जा रहा है आपका घूमते घूमते राइट हैंड साइड, ठीक है। राइट हैंड साइड से वो गंदा खून जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड है वो कहां पे जा रहा है, वो फिर से वहां से घूमते घूमते जाएगा आपके लंग्स तक, फेफड़े तक, ठीक है। ये फेफड़े तक चला गया। अब फेफड़े के अंदर क्या होता है आपको पता है कि उसके अंदर होता है ब्लड का प्यूरिफिकेशन। तो वो गंदा खून प्यूरिफाई होकर अच्छा खून बन गया और फिर से प्यूरिफाइड ब्लड जो है, अच्छा खून जो है वो फेफड़ों से चलते चलते कहां पे आ गया, वो चलते चलते आ गया आपके लेफ्ट हैंड साइड। देखो ये वाला कनेक्शन लेफ्ट हैंड साइड, और वो साइकिल इस तरीके से घूमती रहेगी, ठीक है। और प्रॉपरली ब्लड हमारी बॉडी में सर्कुलेट करता रहेगा। साथ में और एक कनेक्शन है ये वाला, ये कनेक्शन रहेगा आपका कोरोनरी धमनी और कोरोनरी आर्टरी। वो क्या कर रही है कि आपके मतलब लेफ्ट हैंड साइड से जहां पे अच्छा खून है ऑक्सीजन वाला, वहां से खून किसको दे रही है, फिर से हार्ट को दे रही है, जैसे हार्ट प्रॉपरली काम कर पाए और प्रॉपरली फंक्शन कर पाए, ठीक है। ये नॉर्मल बेसिस पे होता है। अभी मैं थोड़ा सा आपको वर्किंग मतलब, अ, फेनोमेनन से समझाने का ट्राई करूंगा कि कैसा ये होता है, थोड़ा सा आप लोग इसको ध्यान से देखना, ठीक है। तो समझ लो कि हार्ट पंप कर रहा है और हार्ट जब पंप कर रहा है इस तरीके से तो पूरी बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन कुछ इस पैटर्न से होता है। आपको थोड़ा सा आइडिया लग रहा होगा, आप लोग इसको जूम करके भी देख सकते हो कि किस तरीके से ब्लड हमारी बॉडी में सर्कुलेट करता है, ठीक है। तो ये आपको शायद समझ में थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा, आ गया होगा। जब मैंने ये प्रोसेस करी, मतलब हार्ट ने जब बीट किया, तो आपने अगर ध्यान से देखा होगा तो कोरोनरी आर्टरी में से ऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर से हार्ट को ही मिला और उसकी वजह से हार्ट ने जो है प्रॉपरली उसका फंक्शन कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं कि heart attack में बेसिकली क्या होता है कि कोरोनरी आर्टरी जो होती है उसका ब्लॉकेज हो जाता है, वो ब्लॉक हो जाती है because of अलग-अलग उसके रीजन है जो हमने ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। तो मैं उसको अभी क्या करने वाला हूं, ब्लॉक करने वाला हूं। ये मेरे पास ब्लॉकिंग क्लैंप है, तो उसकी मदद से मैं क्या करने वाला हूं, कोरोनरी धमनी को मैं यहाँ पे ब्लॉक कर देने वाला हूं लाइक this. अब जैसे मैंने कोरोनरी धमनी को यहाँ पे ब्लॉक कर दिया, उसका जो ब्लड है वो वहीं पे स्टॉप हो गया, वहीं पे अटक गया, ठीक है। मींस के जब मैं इसको फिर से बीट करूंगा तो आप लोग इसको ध्यान से देखना, वहां का जो ब्लड है वो बिल्कुल भी मूव नहीं कर पा रहा है, राइट। वहां से ब्लड बिल्कुल भी पास नहीं हो पा रहा है, मूव नहीं कर पा रहा है, बाकी पूरी बॉडी में ब्लड सही से जा रहा है।
Right. So this is what we have type of heart attack. Actually उसमें क्या होता है कि कोरोनरी आर्टरी में ब्लॉकेज लग जाता है और इस तरीके से प्रोसेस होती है हमारे heart attack में। अगर मैं इस क्लैंप को फिर से निकाल दूं तो क्या होगा, फिर से normal condition as it is हो जाएगी और फिर से देखना आप लोग यहां से ब्लड यहां से फ्लो करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो इस तरीके से ब्लड ने यहां से फ्लो करना फिर से स्टार्ट कर दिया। अगर आपने इसको ध्यान से देखा होगा तो आपको पता चला होगा कि फिर से कोरोनरी आर्टरी ने क्या किया, ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट को दे दिया और हार्ट ने उसका फंक्शन स्टार्ट कर दिया और पूरी बॉडी में प्रॉपरली फिर से ब्लड ने सर्कुलेट करना स्टार्ट कर दिया। ओके, तो ये बहुत ही नॉर्मल सा बेसिक सा मॉडल था जिससे मैंने आपको बताने का ट्राई किया कि heart attack क्या होता है।